हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं आटे से बनी amritsari choorchoorNaan. वैसे ये मैदा से बनाई जाती है, बट कुछ हेल्दी ऑप्शन के लिए हम आटे से बना रहे हैं। आइए देखते हैं। इसके लिए मैंने दो कटोरी आटा लिया है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच baking powder. आधा चम्मच baking powder डालने के बाद इसमें मैंने डाला नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा कटोरी दही। आधा कटोरी दही डालने के बाद पहले आटे में दही को मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम धीरे-धीरे इसमें पानी डालना स्टार्ट करेंगे। amritsari naan बनाने के लिए आपको सबसे पहले परफेक्ट आटा लगाना सीखना होगा। अगर आप एकदम अच्छा आटा लगा लेते हैं तो आपकी naan भी एकदम परफेक्ट बनने वाली है। वो आप देख सकते हैं दही मिक्स हो चुका है आटे में। इसके बाद अब इसमें हम डालेंगे पानी। आप धीरे-धीरे करते हुए थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें डालते जाएं और आपको इसका एकदम सॉफ्ट और गीला आटा लगाना है। और आप देख सकते हैं मैं इसका आटा लगाती जा रही हूँ, गूंथती जा रही हूँ, सॉफ्ट एकदम पानी डालती जा रही हूँ और आपको एकदम गीला आटा लगा के रेडी करना है। इसको amritsari naan को आज हम ओवन, आ, एक गैस तंदूर में बनाने वाले हैं और तवे पे बनाने वाले हैं। मैं दोनों तरीक़ों से आपको आज बताने वाली हूँ कि आप amritsari naan को कैसे बनाएं। आप कुकर में भी बना सकते हैं और आप इसको तवे पे बना सकते हैं। आप बाटी वाले ओवन जिसे हम गैस तंदूर बोलते हैं उसमें भी बना सकते हैं, आप कढ़ाई में भी बना सकते हैं। अब आप देख सकते हैं मैंने एकदम गीला और अच्छा ढीला सा आटा रेडी करके रख लिया है। ये एकदम सॉफ्ट है और एकदम गीला है। अब आप इसको एक भगोनी में या आप किसी बर्तन में ढक कर आधे घंटे के लिए रख लें। अब amritsari naan में डाली जाती है आलू की stuffing, उसको हम रेडी करते हैं। मैंने छः आलू बॉईल करके रखे थे और मैं आलू बॉईल करते टाइम ही उसमें थोड़ा नमक डाल देती हूँ ताकि आलू में अंदर तक नमक चला जाए। उसके बाद उसको मैंने पील करके छील लिया है और किस लिया है। उसके बाद इसमें डाल ली हरी मिर्ची, कटा हुआ एक प्याज, उसके बाद पुदीने के पत्ते डाले, उसके बाद खूब सारा हरा धनिया, उसके बाद काला नमक, उसके बाद मैंने डाला हमारा नॉर्मल नमक, उसके बाद एक चम्मच मैंने लाल मिर्ची डाली है, एक चम्मच धनिया पाउडर डाला है, उसके बाद आधा चम्मच garam masala और एक चम्मच amchoor powder. अब अच्छे से stuffing के लिए सभी मसालों को मिक्स कर लें। यह हो गई आपकी stuffing रेडी। अब आ जाते हैं आटे पे। आधा घंटा हो चुका है, वो आप देख सकते हैं आटा एकदम सॉफ्ट और थोड़ा फूल गया है। अब इसमें आप थोड़ा सा सूखा आटा डाल दें ताकि ये जो चिपचिपापन है आटे का वो थोड़ा कम हो जाए और आप इससे अच्छे से आटे को इसके साथ काम कर पाएँ। अब आपने देख लिया बिल्कुल बहुत सॉफ्ट है, एकदम अंदर तक सॉफ्ट है। इसमें मैं थोड़ा सा आटा बुरकती जा रही हूँ और आटे को एकदम चिकना करती जा रही हूँ। अब आपका आटा ऑलमोस्ट डन है। अब आपको इसके लिए naan बनाने के लिए अब इसके अंदर बनानी है लेयर्स। अब आप ध्यान से देखें, मैंने एक पटे पे पहले थोड़ा सा घी लगाया, उसके बाद इस आटे को हाथ से ही ऐसे चपटा कर लिया। आप देख सकते हैं मैंने पूरा इसको चपटा कर लिया है। अब इसके अंदर हमें लेयर्स बनानी है। अब इसके ऊपर आप अच्छा सा घी लगाएं या butter लगाएं, वो आपकी चॉइस है। आपको जो फ्लेवर जिसका ज़्यादा पसंद हो आप वो लगा लें। मेरे पास यहाँ पे घी है तो मैं यहाँ घी लगा रही हूँ। इसके बाद मैंने अच्छे से इसमें घी लगाया। इसके आटे में ज़्यादा अच्छे से घी लगाया जाता है। उसके ऊपर ऐसे सूखा आटा बुरक लें। उसके बाद अब इसे हमें फोल्ड करना है। एक साइड से फोल्ड किया, उसके ऊपर घी लगाएंगे और अच्छे से इसको ऐसे दबा के उसके ऊपर आटा बुरक लेंगे। अब हमने दूसरी साइड से, अब आप देख सकते हैं फोल्ड किया, उसके ऊपर हम फिर से घी या butter लगाएंगे। अच्छे से आप किसी भी चम्मच से लगा सकते हैं, हाथ से उसको फैला सकते हैं। उसके बाद इसमें ऐसे दबा दबा के उसको सूखा आटा इसके ऊपर भी बुरक लेंगे। ऐसे दबा लिया। अब हमें दोनों साइड से दोनों साइड से अब इसको फोल्ड करना है। ऐसे फोल्ड करके अब आप देख सकते हैं इसकी कितनी लेयर्स बन चुकी हैं और ऐसे दबा दिया। और अब इसकी आपको लोइयाँ बनानी है। इसको हल्के हाथ से बिल्कुल ऐसे जैसे हम पूड़ी के लिए आटे को गूंथते हैं, उसके ऐसे करके इसकी लोइयाँ चक्कू से एक साइज़ के बराबर की काट लें। अब आप देख सकते हैं इसमें छः से आठ naan बनने वाली हैं हमारी और ऐसी साइज़ की मैंने लोई ले ली है। अब इसके अंदर हम भरेंगे stuffing. ऐसे aloo का एक गोला बनाया और मैंने हाथ से पूरा इसको ऐसे ही कवर कर दिया, क्योंकि आटा हमारा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है तो आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और इसको अब आपको हाथ से ही बढ़ा लेना है। आप ऐसे हाथ से दबाते जाएं। अगर ज़्यादा दिक्कत है तो थोड़ा सा और घी लगा लें ऊपर सरफेस पे और ऐसे दबा दबा के इसको बड़ा कर लें। अब आप देख सकते हैं मैं हाथ से ही बढ़ाती जा रही हूँ और मेरी stuffing के साथ हमारी जो लोई है उसको मैं बड़ा करती जा रही हूँ। ऐसे थोड़ा सा उठाया मैंने इसको और फिर से हल्के हाथों से दबाती गई, दबाती गई, दबाती गई और ये हमारी एक पहली जो naan है वो रेडी हो चुकी है। उसको ऐसे हाथ से ऐसे ऐसे गड्ढा भी कर लें जैसे, और इसके बाद ये हमारी रेडी है तवे पे रखने के लिए। अब इस पे आपको लगाना है पानी। पानी आप अच्छे से लगाएं ताकि आपकी naan तवे पर अच्छे से चिपक पाए। मैंने तवा गर्म होने के लिए रख दिया है। और एक और चीज़ का ध्यान रखें कि आपको तवा अच्छे से गर्म करना है, नहीं तो आपकी naan इस पर अच्छे से नहीं चिपकेगी और वह उतर के नीचे आ जाएगी। इसके बाद इसमें हम लगाएंगे कसूरी मेथी या हरा धनिया। ये ऑप्शनल है, अगर आप ना लगाना चाहें तो इसे प्लेन भी सेक सकते हैं। अब मैंने तवे को एकदम अच्छे से गर्म कर लिया है। उसके बाद जिस साइड मैंने naan में पानी लगाया था उस साइड से एकदम अच्छे से दबा कर चिपका दी है। उसके बाद मैंने तवे को उल्टा किया और अच्छे से घुमा कर चारों साइड से naan को सेक लेना है, क्योंकि ये तवा है, इसमें हीट बाहर को निकल सकती है, बाहर क्योंकि निकल जाती है, इसीलिए आप इसको अच्छे से घुमाकर चारों साइड से सेक लें। आप अपनी naan को कढ़ाई में भी चिपका कर उसे उल्टा करके सेक सकते हैं, आप अपनी naan को कुकर के अंदर भी चिपका कर उसे उल्टा करके सेक सकते हैं और अपनी एकदम टेस्टी naan घर पर ही रेडी कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं मेरी, मेरी जो naan है वो बिल्कुल क्रिस्पी हो चुकी है, अच्छे से पक चुकी है। उसके बाद मैंने इसको चिमटे से या पलटे से निकालती जा रही हूँ और अब ये सर्व करने के लिए रेडी है। और लास्ट में इसे, इसमें हमें लगाना है butter या घी, आपको जो भी पसंद हो वो इसके ऊपर लगाएं और गर्मा-गर्म सर्व करें। और इसमें लास्ट जो काम किया जाता है उसे एकदम हाथों से, दोनों हाथों से क्रश करके सर्व किया जाता है, इसीलिए इसे कहते हैं choor choor naan. और इसके अंदर की जो लेयर्स होती हैं, जो aloo की stuffing होती है, ये बहुत ही टेस्टी और यमी लगती है। अब मैं आपको बता रही हूँ कि गैस तंदूर जिसमें हम बाटी बनाते हैं उसमें कैसे बनाएंगे। मैंने गैस तंदूर को 10 मिनट की तक के लिए अच्छे से गर्म कर लिया है पहले से। उसके बाद मैंने इस पर चिपकाई naan. ये 5 मिनट में रेडी हो जाएगी और बीच-बीच में आप उठाकर देख लें। और ये एकदम क्रिस्पी इसमें सिकती है क्योंकि इसमें गैस कहीं से बाहर नहीं निकल पाती है। और अच्छी और ज़्यादा क्रिस्पी अगर आपको naan चाहिए तो आप गैस तंदूर का उपयोग करें क्योंकि इसमें ज़्यादा क्रिस्पी naan सिक कर निकलती है। अब आप देख सकते हैं बिल्कुल रेडी है। इस पर आप लगाएं घी या butter और इसको हाथों से ऐसे ही क्रश कर कर, choor कर कर सर्व करें छोले के साथ या आपके मनपसंद रायते के साथ या अचार के साथ, किसी के भी साथ, और इसको एंजॉय करें। मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक और शेयर करें।